तो कई लोग मुझे फोन करते हैं और कहते हैं कि सरफ बैंगलोर क्वालिटी जैसी अगरभत्ति कैसे बनेगी और इसका फार्मुलेशन कैसे होगा क्या होगा कैसे हमें जो है ये बनानी पड़ेगी तो मुझे थोड़ी सी असी आती है कि लोग जो है बैंगलोर क्वालिटी अगर बत्ती बनाना सीख जाएंगे ऐसा सोचते हैं जो कि बिलकुल गलत है जब तक आप efforts जी डालोगे महनत नहीं करोगे hard work आपका नहीं होगा तब तक आप quality maintain नहीं कर पाओगे नहीं quality को समझ पाओगे और जो है कई लोग ऐसे भी होते हैं कि सर profit नहीं हो रहा है कल business start किया market में product छोड़ा और तीसरे दिन जो है उनको cash चाहिए ऐसा business नहीं होता है आपको जो है time देना पड़ेगा सो फिर आज का हमारा वीडियो होने वाला है how to make bangalore quality अगरबती कभी कभी मैं यह सोचता हूं कि लोग खली bangalore bangalore जिसे देखो bangalore quality अगरबती bangalore quality अगरबती सुनकर सीर जो है दर्द होने लग जाता है कि क्या है भाई bangalore अगर यह bangalore quality मैं भी थोड़ा समझ जाता तो आ maintain किया जा सकता है और हमें इस पर ध्यान दे के काम करना चाहिए तो जो है टॉपिक में आगे बात करने से पहले एक छोटा सरीकेश अगर आप हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं कि तो सस्क्राइब जरूर कर लिजे क्योंकि अगरबती business से related ऐसी कुछ information हमारे चैनल के प्लीस आप सस्क्राइब करके जरूर रख लें तो बात करते हम टॉपक के उपर जैसे कि अभी मैं हाथ में रखा हुआ हूँ बैंगलोर की एक कंपनी की अगरबत्ती जो की काफी अच्छी है फ्रेग्नेंस काफी अच्छा है और काफी लास्टिंग पर्फ्यूम है और काफी हैं अब इस जो है लॉजिक को हम समझते हैं हमारे भारत में अधिकतर लोग जो है नई स्टाट इप होते हैं नया जहो है बिसनेस सालू करने वाले लोग होते है और स्टार्टिंग में ही क्वालीटि के फीछे भागने लग जाते आपने प्रोडॉक्त को नहीं देखते हैं पहली चीज जब business कोई start करता है तो सबसे पहले होता है product कि सबसे पहले हो गया उनका यह जैसा भी हो अगर बत्ती का product हो जो भी हो पुझा समान से related जो भी product और जो दूसरी चीज होती है quality यहां पे दूसरी चीज हो गई हमारी quality अब जो है यह दोनों चीजों पर जो है पूरे product की value जो है होती है एक product और उसकी जो है quality product कोई भी हो सकता है अगर बत्ती हो गया दूप हो गया दूप इस्टिक्स हो गई और वहुँ सारी चीज़े है तो जैसे start-up होता है तो start होने के बाद लोग अपने product को value नहीं देते वो सोचते कि हमारे product में कुछ न कुछ खराबी है खराबी है खराबी है तो जो है starting से ही आपका brand बुस्ट नहीं हो जाएगा एकदम से बड़ा नहीं हो जाएगा एकदम से आप quality wise product नहीं बना पाओगे उसके पीछे का reason यह है कि जो चीज़े है जो सीखने का नजरिया है उसके पीछे जो effort है बाइदवे अगरबत्ती है अब अगरबत्ती कैसे बनानी है जर्नली आप जानते हों के machine है प्रिमिक्स है प्रफ्यूमर डीप वाइल इस तरीके से अगरबत्ती बन जाती है लेकिन जो इसके पीछे की qualities है जो चीज़े की जाती है उसको समझना बहुत जादा जरूरी है अब रही बात बैंगलोर की तो बैंगलोर वाले लोग आज का startup उनका नहीं है उनका काफी सालों से सुनने में आता है कि उनके पूरवजों के जमाने से business वो करते आ रहे हैं और उनकी खूबिया और यह उनका family business जो है बन चीजे हम नहीं समझ पाते हम यह सोचते हैं कि कल हमने यह plan किया plan करने के बाद पैसा डाले पैसा डालने के बाद business इस्टार्ट किया और चौथे दिन जो हमारा product एक दम से boost हो जाएगा ऐसा नहीं होता और यह समझने वाली चीज है जो कि लोग समझते नहीं है कुछ दिनों काफी समय से यह काम कर रहे हैं उनके पूरवजों के जमाने से यह काम हो रही है तो इसके पीछे उनका knowledge है और knowledge की पीछे उनकी quality है बस यहीं दो चीज़े हैं जो कि हम और आप और हम नहीं करना चाहते हैं यहीं एक सड़ी सबसे बड़ी वज़ा है जो कि हमारा product जो है successful नह आपको बताना चाहूंगा यहां पर एक या दो साल की बात नहीं होती लोग चार मैने में अपना धंदा बंद करके बैठ जाते हैं और धंदा ऐसा नहीं होता आपको minimum 4-5 साल देने ही होंगे तब ही जाके आप एक अच्छा product और एक अच्छा innovation करके अपने business को बना पाओग और कुछ चीजे जो है मैं देखा हूं तो लोग यह सोचने की profit नहीं होता वही starting आपका business है मान के चलता हूं कि profit नहीं होता लेकिन उसका जो है चलाने का अच्छे तरीके से करने का जो तजूरबर जो मिलता है वही आपके लिए आगे profit दिला के जाएगा और जो है लोगों साथ तूरंथ ही आना चाहिए तो ऐसा business में नहीं होता आपको सब चीजों के लिए एक timing और process के आपको काम करनी पड़ेगी तब ही जाके आप अच्छे से अच्छा quality और जो बैंगलोर quality का गुन आप गाते रहते हैं उसे आप कर पाओगे तो सीधी सी बात यही है महनत आप करते रहिए जितना ज्यादा महनत होगा जितने ज्यादा से आप ज्यादा आप काम करने की कोसिस करोगे आपकी skills बढ़ेगी आपके समझने और सोचने का तरीका बढ़ेगा तो उस तरीके से आप qualities को maintain जरूर कर लोगे तो यही था हमारा एक छोटर सा वीडियो मिलते आने वाले किसी नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवादा